Bulldog के hybrids ये बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है। बुलडॉग्स को अलग अलग ब्रीड्स के साथ में ब्रीड किया जाता है और डिफरेंट टाइप के hybrids प्रोड्यूस किए जाते हैं। हाय, मेरा नाम है परवेज़ और हम अपने इस चैनल जिसका नाम है Durabull kennel में बुलडॉग्स के डिफरेंट टाइप ऑफ hybrids को देखेंगे, उनके पिक्चर्स को देखेंगे, उनको एक ओवरव्यू देखेंगे कि क्या होता है कि जब बुलडॉग्स को अलग अलग पॉपुलर ब्रीड्स के साथ में मिक्स किया जाता है, hybrids प्रोड्यूस किए जाते हैं तो क्या होता है।
गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? मैं बहुत अच्छा हूं और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं Bulldog हाइब्रिड डॉग्स। ऐसे डॉग्स जो बुलडॉग से डेवलप किए गए हैं। ये रिकॉग्नाइज ब्रीड्स नहीं हैं, लेकिन ये अपने एरिया में पॉपुलर ब्रीड्स हैं। ये मैं आपके साथ में क्यों डिस्कस कर रहा हूँ? देखिए, जो लोग डॉग्स के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं वो उन डॉग्स के और ब्रीड्स के अंदर भी इंटरेस्टेड होते हैं जो बहुत पॉपुलर होती हैं। इसमें से एक ब्रीड जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है वो है गोल्डन डूडल्स या लेब्रा डूडल्स, जो लेब्राडोर और पूडल्स या गोल्डन रिट्रीवर और पूडल्स से मिलकर बनी है। धीरे धीरे hybrids डॉग डेवलप हो रहे हैं। लोग जो पुराने इंक्लोजर्स हैं, जो ब्रीड के जो इंक्लोजर्स हैं कि नहीं हमें इसी ब्रीड को इसी स्टैंडर्ड में करना है, तो लोग ऐसा नहीं करते। लोग कहते हैं कि सिर्फ डॉग को ब्रीड करना सिर्फ इसलिए कि वो एक पर्टिकुलर ब्रीड का रहे और उसको शोज़ में ले जाना और उसको शो करना उनका शौक नहीं होता। उनका शौक होता है कि ऐसा डॉग उनको मिले जो यूनिक हो, डिफरेंट हो और हेल्दी हो। इसीलिए अलग-अलग वर्ल्ड के कोनों में अलग-अलग ब्रीड्स को डेवलप किया जाता है और एक्सपेरिमेंट हमेशा किए जाते हैं। आज मैं जो आपके लिए लेके आया हूँ वो बुलडॉग की hybrids हैं। आप देखेंगे कि बुलडॉग्स जब अलग-अलग ब्रीड्स के साथ में जब इनको क्रॉस किया जाता है तो किस तरह का डेवलपमेंट होता है, आइए देखते हैं।
सबसे पहले ब्रीड जो हम बात करेंगे वो है ओल्ड इंग्लिश Bulldog की। ये पिटबुल डॉग और इंग्लिश Bulldog से मिलकर बनी है। इस ब्रीड को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये ओल्ड इंग्लिश Bulldog जैसे दिखते हैं, बड़े होते हैं और काफ़ी मैस्कुलर होते हैं। इस ब्रीड को बहुत सारी जगहों पे पाला जाता है और इसको बहुत ही मतलब न्यू ब्रीड की तरह डेवलप किया जा रहा है। आने वाले सालों में हो सकता है कि इसकी पॉपुलैरिटी बढ़े और बहुत सारे लोग इस ब्रीड को पालने लगे और ये धीरे-धीरे रिकॉग्नाइज भी हो जाए। जो दूसरी ब्रीड है वो है वैली Bulldog. ये बॉक्सर और इंग्लिश Bulldog से मिलकर बनी है। देखिए, दोनों ही पंच फेस ब्रीड्स हैं, लेकिन इनकी हाइट में काफ़ी फ़र्क है।
बुलडॉग्स कॉम्पैक्ट और मैस्कुलर होते हैं और जो बॉक्सर्स होते हैं वो ऊँचे और एथलेटिक होते हैं। तो इससे मिलकर जो ब्रीड बनती है वो इंटरमीडिएट हाइट की होती है और ये दोनों की गुड फीचर्स लिए हुए होती है। इस ब्रीड का नाम है वैली Bulldog. जो तीसरी ब्रीड है वो है बुल पग। ये पग जो बहुत ही पॉपुलर ब्रीड है और इंग्लिश Bulldog से मिलकर बनी है। दोनों की हाइट में और साइज़ में काफ़ी फ़र्क होता है, लेकिन जो इसका जो हाइब्रिड होता है वो बहुत ही क्यूट होता है। इस हाइब्रिड को बहुत सारे लोग इसलिए भी पसंद करते हैं कि इसके अंदर जो पंच फेस होता है वो बुलडॉग का आता है। ये थोड़े से बड़े साइज़ में होते हैं और ये देखने में बहुत ही क्यूट लगते हैं। दो मोस्ट पॉपुलर ब्रीड जो बुलडॉग के अंदर आती हैं वो होती हैं English bulldog and French bulldog. French bulldogs को जब इंग्लिश बुलडॉग्स के साथ मिक्स किया जाता है तो हमें एक नए तरह का बुलडॉग मिलता है। इस बुलडॉग के जो ईयर्स होते हैं वो फ्रेंच टाइप बैट ईयर्स होते हैं। इसको इसको हम देख सकते हैं कि किस तरह से उसके हेड फॉर्मेशन के अंदर भी चेंजेस आए हैं। इस ब्रीड का नाम है फ्रीलांस Bulldog और ये ब्रीड भी धीरे धीरे पॉपुलर हो रही है। पांचवी ब्रीड जिसके बारे में बताना चाहूँगा ये है बीगल और इंग्लिश Bulldog का मिक्स। इसको कहते हैं ब्यू बुल। बीगल और बुलडॉग का मिक्स। ये भी बहुत ही क्यूट ब्रीड है। दोनों के स्ट्रक्चर में काफ़ी फ़र्क है, लेकिन जो इसकी हाइब्रिड प्रोड्यूस किए जाते हैं वो बहुत ही क्यूट होते हैं, बहुत ही प्लेफुल होते हैं और हेल्दी होते हैं। बुलडॉग के अंदर आने वाली हेल्थ इश्यूज इनके अंदर नहीं होती। पंच फेसेस ब्रीड के अंदर एक ब्रीड है बॉस्टन टेरियर्स। ये बहुत ही एथलेटिक ब्रीड है और इसका फेस भी बुलडॉग से ही इन्फ्लुएंस्ड है। इनको यूज़ किया जाता है बुलडॉग के साथ में और एक नई ब्रीड प्रोड्यूस की जाती है। ये और भी ज़्यादा डिफरेंट वाइब्रेंट कलर्स में आते हैं। इस ब्रीड का नाम है इंग्लिश बॉस्टन Bulldog. ये ब्रीड भी धीरे धीरे अपने लोकल एरियाज में पॉपुलर हो रही है। इंग्लिश बुलडॉग्स और अमेरिकन बुलडॉग्स इनके साथ में मिक्स करके इंग्लिश अमेरिकन बुलडॉग्स प्रोड्यूस किए जाते हैं। अमेरिकन बुलडॉग्स बहुत ही बड़े और मैसिव साइज़ में होते हैं, इंग्लिश Bulldog कॉम्पैक्ट होते हैं, लेकिन जो नई ब्रीड प्रोड्यूस की जाती है वो इंटरमीडिएट साइज़ की होती है और इनको देखेंगे तो आप बहुत ही यूनिक ब्रीड निकल के आती है। ये और भी ज़्यादा मैस्कुलर होते हैं और ये भी धीरे धीरे अपने एरियाज़ में पॉपुलर होते जा रहे हैं। डॉग्स की बात हो और लेब्राडोर की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। लेब्राडोर रिट्रीवर्स को जब बुलडॉग्स के साथ में मिक्स किया जाता है तो एक डिफरेंट ब्रीड निकल के आती है। ये इसलिए भी किया जाता है कि लेब्राडोर्स का जो जो उनका जो टेम्परामेंट होता है वो बहुत ही फ्रेंडली माना जाता है बुलडॉग के कंपैरिजन में। तो बुलडॉग्स के अंदर जो इश्यूज़ हैं उनको और भी ज़्यादा रिफाइंड करने के लिए बुलडॉग्स के साथ में यूज़ किया जाता है। उसको बुलाडोर कहा जाता है, इंग्लिश बुलडॉग और लेब्राडोर मिक्स। एक बहुत ही पॉपुलर ब्रीड है पूडल। पूडल का भी इंग्लिश बुलडॉग्स के साथ में मिक्स यूज़ किया जाता है। ये भी एक यूनिक ब्रीड निकल के आती है क्योंकि दोनों ब्रीड्स के अंदर सिमिलरिटीज़ बहुत कम है, इनके कोट के अंदर, इनके साइज़ के अंदर, इनके हेड के अंदर। लेकिन जो ब्रीड निकल के आती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। बहुत से लोगों ने ये कॉम्बिनेशन ट्राई किया है और इसके भी यूनिक फीचर्स वाले डॉग प्रोड्यूस किए गए हैं। 1970s में सबसे रेयरेस्ट ब्रीड में कही जाने वाली शारपेई ब्रीड, जो बहुत ही ज़्यादा रिंकल से भरी हुई होती है, इसको भी बुलडॉग के साथ में क्रॉस करा के न्यू ब्रीड्स तैयार की गई। ये ब्रीड बहुत ही क्यूट और बुलडॉग और शारपेई की फीचर्स लिए हुए हैं। धीरे धीरे ये भी पॉपुलर हो रही है और हो सकता है आने वाले टाइम में आपको इसके भी और रिफाइंड वर्जन्स देखने को मिले। अपने करेज और अपनी मैस्कुलर पावर के लिए रॉटवाइलर्स हमेशा से जाने जाते हैं। रॉटवाइलर्स को जब इंग्लिश बुलडॉग्स के साथ में यूज़ किया गया तो एक बिल्कुल यूनिक ब्रीड निकल के आई जो साइज़ में और बड़ी थी और पावरफुल थी। इसको भी हम देखेंगे आने वाले टाइम में कि बहुत सारे डॉग लोग रखेंगे। क्यों? क्योंकि ये इंग्लिश बुलवेलर बहुत ही पावरफुल होते हैं और इनका जॉ स्ट्रेंथ गजब की होती है। हेड बहुत मैसिव होता है। लेंथ में ज़्यादा मैसिव बड़े कान बैसेट हाउंड की पहचान है। इसको भी जब बुलडॉग्स के साथ में यूज़ किया गया तो एक बिल्कुल यूनिक डॉग निकला जिसकी लेंथ थोड़ी लंबी थी और उसके फेशियल फीचर्स के अंदर बुलडॉग और बेसेट का दोनों का कॉम्बिनेशन देखने को मिल सकता है। ये ब्रीड भी कई इलाकों में ब्रीड की गई और पाली जाती है। गोल्डन रिट्रीवर को लोग बहुत पसंद करते हैं। गोल्डन रिट्रीवर को जब बुलडॉग्स के साथ में मिक्स किया गया तो एक और ब्यूटीफुल ब्रीड निकल के आई। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, दोनों ब्रीड्स बिल्कुल अलग हैं और इनके फीचर्स भी बिल्कुल अलग हैं। तो जो नई ब्रीड निकल के आई वो बिल्कुल अलग थी, यूनिक थी। बहुत से लोगों का शौक होता है कि वो यूनिक कलर की चीज़ों को रखें, ऐसे लोगों के लिए ये ब्रीड बनाई गई। सबसे ज़्यादा वाइब्रेंट कलर में ऑसीज आते हैं, ऑस्ट्रेलियन शेफर्ड्स। ऑस्ट्रेलियन शेफर्ड्स को जब इंग्लिश बुलडॉग्स के साथ मिक्स किया गया तो हमें कम्बिनेशन ऑफ पपीज़ मिले जो अलग अलग वाइब्रेंट कलर्स के थे। इनके अंदर जो कलर्स था वो ऑसीज का था और जो बुल बुलडॉग के की तरह इनका हेड था और बाकी फीचर्स से इसके अंदर और भी ज़्यादा रिफाइंड करके जब ब्रीडिंग की गई तो बहुत ही यूनिक कलर के हमें पपीज़ मिले।
दुनिया की सबसे बड़ी ब्रीड्स के अंदर ग्रेट डेंस माने जाते हैं। ग्रेट डेंस बहुत सारे कलर्स में आते हैं। जब ग्रेट डेंस को यूज़ किया गया बुलडॉग के ऊपर तो देखिए एक चीज़ बता दूं कि दोनों के साइज़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। ऐसे पपीज़ में बहुत सारे फॉल्टी पपीज़ भी आते हैं। इन पपीज़ में से कुछ अच्छे पपीज़ को यूज़ करके आगे जब इसको ब्रीड किया गया तो हमें इंग्लिश बुल डेंस मिले। ये भी बिल्कुल यूनिक हैं। स्मॉलर ब्रीड्स में देखा जाए तो डैशहाउंड्स बुलडॉग के काफ़ी करीब आते हैं, लेकिन इनका साइज़ और टाइप बिल्कुल अलग होता है। लेकिन ये बहुत ही पॉपुलर ब्रीड है। क्यों? क्योंकि बच्चों के साथ में बहुत ही ज़्यादा प्लेफुल होती है, बहुत ही अच्छी होती है। इसको भी यूज़ किया गया और यूनिक कलर के पपीज़ प्रोड्यूस किए गए। आप देख सकते हैं कि किस तरह से डिफरेंट ब्रीड्स को जब बुलडॉग्स के साथ यूज़ किया गया तो नए नए तरह के पपीज़ प्रोड्यूस किए गए। मेरे वीडियो होप आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching my channel. Have a good day.